Welcome to the Kumar Dev Education. मैं अपने चैनल में आपका स्वागत करता हूँ।
Welcome to the Kumar Dev Education. मैं अपने चैनल में आपका स्वागत करता हूँ।
इसका पार्ट दो है।
इसका।
सांप्रदायिकता पर विचार विमर्श, प्रस्तावना, उपनिवेशवाद और सांप्रदायिकता, सांप्रदायिकता विचारधारा तथा समुदायवाद, सैद्धांतिक सैद्धांतिक बहस, सांप्रदायिकता और भारतीय लोकतंत्र, निष्कर्ष, प्रश्न सूची, संदर्भ सूची। प्रस्तावना इंट्रो देख लेते हैं इसका। भारतीय राजनीतिक में धर्म और राजनीति के संदर्भ को विश्लेषित करने वाली दो विचारधारा है जो भारतीय राजनीति में एक प्रमुख विमर्श के तौर पर निरंतरता भी रखती है, जिसके प्रथम पंथनिरपेक्ष या सेकुलरवाद, दूसरी सांप्रदायिकता, जहां पंथनिरपेक्षता परिभाषा तौर पर धर्म और राजनीतिक में पृथकता की दीवार परिभाषित करती है। हालांकि भारत में इन अवधारणा को पूर्णतः नहीं अपनाया गया। भारत की पंथनिरपेक्षता सर्वधर्म समभाव के रूप में स्वीकार की गई है। वहीं दूसरी ओर विचारधारा धर्म और राजनीति को मिलाने की पैरोकारी करती है, जिसका व्यवहारिक पक्ष ये है कि लोकतांत्रिक राजनीतिक प्रक्रिया की उपेक्षा करके जब राज्य प्रौद्योगिक विकास और प्रबंधकारी शैली के दम पर राष्ट्र निर्माण बनाने की कोशिश करता है तो उसके केंद्र में बहुलतावाद की अपेक्षा और समरूपीकरण का आग्रह निकलता है, जिसका परिणाम यह होता है कि राज्य विभिन्नता को खूबी मानने के बजाय उसे कमजोरी समझने लगता है, जिसके बहुसंख्यकवाद जैसी अवधारणा जन्म लेती है जो सांप्रदायिकता आधारित राजनीति को परवान चढ़ा देती है। ये तमाम परिघटनाएं एक प्रकार की आकांक्षा पैदा करती है जो लोकतंत्र, धर्मनिरपेक्षता तथा पंथनिरपेक्षता के दावे करने वाले राज्य पर एक बार पुनः विचार करने के लिए प्रेरित करती है। प्रस्तुत इस लेख में इन परिघटनाओं का विश्लेषण तीन भागों में मूल रूप से किया जाएगा। प्रथम भाग में सांप्रदायिकता तथा भारतीय राजनीति में इसके उभार तथा आधुनिक ऐतिहासिक कारक किस प्रकार से इस अवधारणा के प्रति उत्तरदायी रहे हैं। दूसरे भाग में सैद्धांतिक बहस के माध्यम से उस तथ्य का शिकंज की जाएगी। सांप्रदायिकता भारतीय राजनीति के लिए प्रासंगिक तथा अप्रासंगिक माहौल को तय करती है। तीसरे और अंतिम भाग में सांप्रदायिकता किस प्रकार से भारतीय राजनीति के प्रति चुनौतीपूर्ण माहौल को तैयार करती है। उपनिवेशवाद तथा सांप्रदायिकता। अंग्रेजों के भारत में आने और धीरे धीरे अपनी वर्चस्वता को बनाए बनाना तथा अपनी सरकार को कायम करने के लिए भारत की विभिन्नता को भिन्नता में परिवर्तन करना आवश्यक समझा। हालांकि इससे पहले जब अंग्रेजी सरकार की प्रभुत्वशीलता में धीमापन था, उस समय हिंदू और मुसलमानों में कुल मिलाकर कोई आपसी कड़वाहट या बैर भाव नहीं था। दोनों धर्मों में ऐसी कुछ प्रवृत्तियाँ थीं जो एक दूसरे के लिए सहिष्णुता पर आधारित थी। वहीं समाज का विभाजन वर्गों के आधार पर था। धनी थे, गरीब थे, शिक्षित और अनपढ़ थे, शासक थे, प्रजा थी। इन दोनों गुटों में हिंदू थे, मुसलमान थे। मुगल में भी ऐसा ही था, जैसे कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में हिंदू और मुसलमान ने एकजुटता के साथ विदेशी सरकार से युद्ध किया, जिसे आज हिंदू मुसलमान एकता के रूप में याद किया जाता है। चंद्रा उन्नीस सौ बहत्तर। फिर भी राष्ट्रीय आंदोलन के जन्म के बाद अंग्रेजी दृष्टिकोण में परिवर्तन आया। यह परिवर्तन एक प्रकार की शासन व्यवस्था को स्थापित करने की राजनीति से प्रेरित था, जिसमें अंग्रेजी शासन की मूल समस्या ये थी कि राष्ट्रीय आंदोलन के प्रचार और प्रसार के साथ एक एक खतरा पैदा हुआ कि यदि जनता संगठित होगी तो साम्राज्य के सामने एक भयंकर समस्या उपस्थित हो जाएगी। इसके परिणाम में इस संगठित जनता को बहुत दिनों तक गुलामी की जंजीरों में जकड़ा नहीं जा सकता। इसके एवज में दमन और नियंत्रण के सख्त कदमों के अतिरिक्त।
अंग्रेजों ने कोशिश की कि अगर संभव हो तो राष्ट्रीयता के ज्वार को पूरे तौर पर सुखा दिया जाए। रणनीतिक तौर पर यह निर्णय लिया कि जनता को असंगठित किया जाए, उन्हें आपस में समझाने समझने और प्रतिस्पर्धा करने, इस प्रतिस्पर्धा में एक समुदाय के प्रति दूसरे समुदाय के बीच द्वेष की भावना का निर्माण हो सके तथा विभिन्न धर्मों के नाम पर लोगों को बटाने और भारतीय राजनीति के सांप्रदायिक प्रवृत्तियों को प्रोत्साहन देने का निर्णय किया। उन्होंने मुसलमान अल्पसंख्यकों का अस्वीकार होने का दावा भी प्रस्तुत करने लगे। साथ ही जिम्मे जमींदारों, भूस्वामियों और मध्य वर्ग को अपने पक्ष में लाने की कोशिश आरंभ की। अदालत में हिंदी के स्थान पर उर्दू लाने के आंदोलन में मदद देकर उन्होंने उत्तर प्रदेश और बिहार के हिंदू मुसलमानों के बीच सामाजिक और सांप्रदायिक कड़वाहट को जन्म दिया। इसका परिणाम ये हुआ कि भारतीय समाज खंड खंड बंटने लगा, जिसमें जाति, धर्म, पहचान मूल रूप से शामिल थी। दूसरी तरफ अंग्रेजों अंग्रेजी हुकूमत को मजबूत होती है। चंद्रता उन्नीस सौ बहत्तर। इसका परिणाम यह हुआ कि वास्तव समस्याओं को सांप्रदायिक समस्याओं के रूप में पेश करने लगे। सांप्रदायिक प्रचार के भाव में आकर लोग अपने शोषण, अत्याचार और पीड़ा के वास्तव स्रोत को पहचानने और पहचानने में असमर्थ होते जाते हैं और उनके एक स्वच्छंदम सांप्रदायिक कारक की कल्पना कर लेते हैं। चंद्रा उन्नीस सौ नब्बे। यह वास्तविकता भारतीय उपनिवेशवादी इतिहास के प्रासंगिकता में सांप्रदायिकवाद की भूमिका को दर्शाता है। जैसे पूर्वी बंगाल और मालाबार में काश्तकारों और ज़मींदारों तथा पंजाब में किसानों, देनदारों और व्यापारियों, साहूकारों के संघर्ष को हिंदू मुसलमान संघर्ष के रूप में चित्रित किया गया। इस संघर्ष को सांप्रदायिक बना दिया गया। ऐतिहासिक रूप से बिपिन चंद्रा का यह प्रश्न अति आवश्यक हो जाता है कि वह कौन से तरीके थे।
जिनके ज़रिए ब्रिटिश हुकूमत ने भारत में सांप्रदायिकता को पाला पोसा। ये प्रश्न वर्तमान में भी अपनी प्रासंगिकता को बनाए हुए है। बस इसकी शब्दावली में यदि थोड़ा परिवर्तन कर दिया जाए जाए कि ऐसी क्या ऐतिहासिक खामियाँ हैं कि भारत में आज भी सांप्रदायिक दंगा राजनीति का मुद्दा उत्पन्न उत्पाद बना हुआ है। बिपिन चंद्रा ने अपने प्रश्न के छह कारक बताए। प्रथम कारक उपनिवेशवाद। हिंदू, मुसलमान और सिखों को लगातार ऐसे अलग अलग समुदायों को दर्जा दिया जिसकी सामाजिक राजनीतिक पहचान में कुछ भी साझा नहीं था। बताया गया कि भारत ना तो एक राष्ट्र है, ना ही राष्ट्र के रूप में उसका विकास हुआ है, ना ही वह विभिन्न जातियों का समुच्चय है, बल्कि उसका गठन तो धर्म के आधार पर हुआ है जिनके हित आपस में टकराते हुए। दूसरा कारक सांप्रदायिकतावादियों को सरकारी संरक्षण और रियासतों रियासतें दी गई, जिसमें उच्च वर्ग विशेष रूप से शामिल था। तीसरा कारक सांप्रदायिक पत्रों, व्यक्तियों और आंदोलनों के प्रति असाधारण सहिष्णुता दिखाई गई। चौथा का चौथा कारक सांप्रदायिकता मांगों को तुरंत स्वीकार कर लिया जाता था और इस तरह सांप्रदायिक संगठनों को राजनीतिक मजबूती दी जाती थी तथा लोगों पर उनकी पकड़ बनी रहती थी। उदाहरण के लिए अठारह सौ पिचासी से उन्नीस सौ पाँच तक कांग्रेस अपनी एक भी मांग मंजूर नहीं करा सकी, जबकि मुस्लिम लीग ने उन्नीस सौ छह में वाइसराय के समक्ष अपनी सांप्रदायिकता मांगे रखी, उन्हें सामान्य ज्ञान लिया जाता है। इसी तरह उन्नीस सौ तेईस में अंग्रेजी ने इसे कम्युनल अवार्ड कहा जाता है, उसके माध्यम से उसकी तमाम मुख्य मांगे कंजूर कर ली मंजूर कर ली। पांचवा कारण ब्रिटिश सरकार सांप्रदायिकता संगठनों और नेताओं को इनके तथाकथित समुदायों के परिणाम प्रवक्ता के रूप में तत्काल स्वीकार कर लेती थी, जबकि राष्ट्रवादी नेताओं को एक छोटे से वर्ग या विशिष्ट वर्ग के प्रतिनिधि माना जाता था। आज मुसलमानों को सरकार के प्रति वफादार रहना चाहिए।
सैयद के अनुसार भारत एक राष्ट्र नहीं है। उनके अनुसार कांग्रेस एक हिंदू संस्था है जिसके उद्देश्य मुसलमान हितों के विरुद्ध है। चंद्रा उन्नीस सौ नब्बे। इस सभी चर्चा की लीकर में एक लीकर और भी सामने आती है है कि भारत में सांप्रदायिकता के विकास का मुख्य कारण यहाँ कोई धर्म का समस्त अस्तित्व था। लेकिन विपिन चंद्रा, आदित्य मुखर्जी तथा मृदुला मुखर्जी तथा सुतेजा महाजन ने इसे अवास्तविक करार दिया। इसका मानना है कि भारत में सांप्रदायिकता के विकास में धर्म की कोई खास भूमिका नहीं थी। धर्म को परिभाषित करते हुए इन इतिहासकारों का मानना है कि धर्म के दो रूप हैं। एक रूप में निष्ठा है, वह पद्धति जिनके अनुसार व्यक्ति अपने जीवन का संचालन करता है। दूसरा धर्म पर आधारित सामाजिक राजनीतिक पहचान की विचारधारा यानी सांप्रदायिकता। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो धर्म सांप्रदायिकता का कारण नहीं बनता, लेकिन सभी तरह के सांप्रदायिकतावादी धर्म मतभेद का इस्तेमाल करते हैं। चंद्रा उन्नीस सौ नब्बे। सांप्रदायिकता विचारधारा तथा समुदायवाद। भारत में सांप्रदायिकता के विरुद्ध सेक्युलरवाद की अवधारणा को पेश किया गया, लेकिन इसका तात्पर्य बिल्कुल भी नहीं है कि किसी धर्म विशेष में आस्था रखना सांप्रदायिकवाद को बढ़ावा देना है। भारतीय संविधान के अनुसार धर्म के प्रचार प्रसार तथा उससे संबंधित संस्थाएँ खोलने का अधिकार देता है। वही संविधान हमें दूसरों के भी अधिकारों कर्तव्यों के प्रति आदर करना भी बताता है। इस तरह की प्रक्रिया तब तक सांप्रदायिक नहीं होती जब तक कि उन्हें हिंसक या कट्टरता के सहारे में ना ढाला जाए। इस अवधारणा पर यह भी सवाल महत्वपूर्ण हो जाता है कि सांप्रदायिकता का आशय क्या है और इस विचारधारा का तत्व क्या है। जैसे कि बिपिन चंद्रा उसके आशय तथा तत्वों को तीन चरणों में चिन्हित करते हैं, जिसमें पहले चरण में सांप्रदायिकता का पहला चरण इस विश्वास का ये है कि एक ही धर्म मानने वालों के शारीरिक हित यानी राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक हित भी एक जैसे होते हैं। सांप्रदायिक विचारधारा के उदय का पहला आधार है। इसी आधार पर धर्म पर आधारित सामाजिक राजनीतिक समुदायों की अवधारणा का जन्म होता है। सांप्रदायिकता का दूसरा तत्व ये विश्वास है कि भारत जैसे बहुभाषी समाज में एक धर्म के अनुयायियों के सांसारिक हितों में भिन्नता होती है। इन सांसारिक हितों में सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक और राजनीतिक हित शामिल होते हैं जो अन्य किसी भी धर्म के अनुयायियों के सांसारिक हितों से भिन्न। सांप्रदायिक के दूसरे चरण को बिपिन चंद्रा उदार सांप्रदायिकता, नरमपंथी सांप्रदायिकता कहते हैं, जहां वह इस बात को स्पष्ट करते हैं कि उदार सांप्रदायिकतावादी भी मूलतः सांप्रदायिक राजनीति ही कर रहे थे, फिर भी उनकी आस्था उदारवादी, लोकतांत्रिक, मानवतावादी और राष्ट्रवादी मूल्यों में भी थी, जो इस बात को भी स्वीकार करते थे कि भारत का निर्माण ऐसे विभिन्न धर्म आधारित समुदायों से हुआ है, इसके अपने अपने और अलग अलग हित हैं, जिसमें टकराव की भी यदा कदा नौबत बनती है, लेकिन इसके संतुलन की भरपूर गुंजाइश इस तथ्य से होती है कि सामान्य राष्ट्रीय हितों से इनका संतुलन बनाया जा सकता है। इसके उदाहरण स्वरूप उन्नीस सौ पच्चीस के पूर्व हिंदू महासभा, मुस्लिम लीग, अली बंधु तथा उन्नीस सौ बाईस के बाद मोहम्मद अली जिन्ना, मदन मोहन मालवीय, लाजपत और एन सी केलकर इसी उदारवादी सांप्रदायिकता ढांचे के तहत काम करते थे। चंद्रा उन्नीस सौ नब्बे। सांप्रदायिकता के तीसरे तथा अंतिम चरण में बिपिन चंद्रा ने इसके उस पहलू को दर्शाया जिसने भारतीय इतिहास में विभाजन अलगाववादी प्रवृत्तियों को जन्म दिया, जिसे चंद्रा उग्र सांप्रदायिकता की संज्ञा देते हैं, यानी ऐसी सांप्रदायिकता जिसके तौर तरीके फांसी फ्रांसीवादी हैं, जिसका पूरा जायजा ही हिंसक था। इस प्रकार की सांप्रदायिकता ने इस बात की घोषणा का काम कर, करना आरंभ किया कि मुसलमान तथा उसकी संस्कृति तथा हिंदू तथा उसकी संस्कृति के अस्तित्व पर खतरा है। इस प्रकार की प्रवृत्तियों ने एक अलगाववादी राजनीति को जन्म दिया जिसमें राष्ट्र को नहीं धर्मों के नाम पर देखा जाने लगा, जिसकी भाषा, कर्म और आचरण में भय, घृणा तथा युद्ध की बोलियाँ शामिल थी, जिसमें धर्म एक आस्था के स्थान पर विचारधारा का रूप ग्रहण करने लगा। चंद्रा उन्नीस सौ नब्बे। इस बहस में धर्म, विचार या आस्था पर स्वतंत्र भारत की अपनाई गई सेकुलरवाद की नीति पर भी गहरा द्वंद्व है। यह सेकुलरवाद भारत की सांप्रदायिकता को समाप्त करने तथा इसके विपरीत अपनाया गया है, लेकिन भारत में इस अवधारणा का अपना एक हिस्सा अधिक विविध परिस्थितियों में भी रहता है, जिसमें एक तरफ सेकुलरवाद बताता है कि अल्पसंख्यक तथा बहुसंख्यक के बीच किस प्रकार और किस हद तक समन्वय रखा जाए। इस प्रश्नों के उत्तर की जटिलता को जावेद आलम राष्ट्रीय आंदोलन के परिदृश्य में देखते हैं, जिसमें उनका मानना है कि भारतीय रा, रा, राष्ट्रीय आंदोलन कभी भी आखिरी तौर से तय नहीं कर पाई कि सेक्युलर से उसका मतलब क्या है। कांग्रेस के अधिवेशन के समय सामुदायिक एसोसिएशनों को भी अपने जलसे रखने जलसे करने दिए जाते थे, हालांकि उन्हें अधिवेशन स्थल का इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं दी जाती थी। आलम दो हज़ार पाँच। जिसका परिणाम यह निकलता है कि सेकुलरवाद की धारा में सांप्रदायिक प्रभावों को देखने लगते हैं। इसका एक रोचक प्रसंग नंदी पेश करते हैं, जिसमें साधारणतः आधुनिकता के आयामों से सेकुलर को एक हिंसा का प्रतिबिंब मान कर चलते हैं, जो बिपिन चंद्रा के तीसरे सांप्रदायिक तथ्य की एक ऐतिहासिक पृष्ठभूमि पर खड़ा हुआ नजर आता है। हम यह मान सकते हैं कि नंदी एक इतिहासकार की भूमिका में है, ऐसा इतिहासकार जो वर्तमान में आधुनिकता का इतिहास लिख रहे हो, जहां वह आगे।
कहते हैं कि जब सेकुलर आधुनिकतावादी अपने पराजय को जीत में बदलने के लिए धार्मिक और जातीय हिंसा का खेल खेलता है, वह कट्टरपंथी की तरह अपने समुदाय अथवा धर्म के हितों का साधन करने की कोशिश नहीं कर रहा होता, वह तो एक राजनीतिज्ञ की भांति बहुसंख्यक सक्रिय धर्मावलंबियों को राजनीतिक और चुनावी समर्थन के लिए गोलबंद करने के लिए इंसानी जज़्बात का लाभ उठा रहा होता है। राजनीति में आधुनिक संचार व्यवस्था और संस्थाओं की भूमिका जैसे जैसे बढ़ती है, वैसे वैसे पूर्व सेकुलर वैज्ञानिक तरीके से धार्मिक या जातीय हिंसा संगठित करने की क्षमता और प्रलोभन की इस राजनीति की वृद्धि होती चली जाती है। नंदिनी उन्नीस सौ अट्ठानवे। आज का भारत इसी घटनाक्रम से गुजर रहा है। पहले के दंगों में कट्टरपंथी की संगठित कार्रवाई और हर पक्ष द्वारा लाए जाने वाले राजनीतिक मुद्दे। नुकसान का दायरा महत्वपूर्ण था, लेकिन स्तर का बहुत छोटा था। लेकिन हाल के वर्षों में संगठन के आयाम बहुत बढ़ गए। अस्सी के दशक में हुई भिवंडी, दिल्ली, अहमदाबाद की सांप्रदायिक हिंसा पूरी तरह नियोजित थी। यह परिघटनाएँ धर्म के संस्थागत राजनीतिकरण को दर्शाती है। हालाँकि इस अवधारणा की शुरुआत उपनिवेशवादी सत्ता के दरमियान ही हुई, जब भारत में।